पहले आईसा होता था नमाज को जाने बलते थे ना तो इसा इधर इधर छुपने का जो उस वक्त उठकर नमाज पढ़ेंगे तो बल्ला हमारी दुआ करेंगा तो ऐसा भूत इक तरफ मौत है एक तरफ जिंदगी गरेंगे चीज़ का सिलतिला शुरू करने ले मुफ्ति फुर्खान है इनका और हमारा एक डिसकुशन हुआ था जब मैं इस चीज़ में पहले बार आया था ल्ला माफ करें मैं रमजान में छेचे पा रहे का कुरान खलास करता था रमज इस तरीके से तुम यह कुरान खतम करते हो लग पढ़के गुना में अली बात है ना जब तुम सीखो ना एक होता है गलती हो एक अलग चीज़े लेकिन तुम सीखी नहरे और उसको गलत पड़े हो तो माशालों उन्होंने मुहिम चालू कितना और मुफ्ति हम्जा है हमारे बिलाल भाई है हमारा आतिस दोलारे साहब भी है माशालों इंजिनर रहने के बावजित साथ पार उन्हेंने इसके और लोगों को सिखाते बच्चों को तो ऐसे ही उसामा खुटाल भी है अब महें 16 साल का है मैं उनसे पुछना चांगा कि तुम इस चीज में ट्रेक कैसा अच्छी उनके आवास कितने अच्छी उसा इसके ओपर बोले दिल खोल के बोले किसी का कुछ सोचे मच जो दिल में बाते बता दीजिए मैं जब नमास पढ़ता हूँ तो रमजान में तरहावे होती है मुफ्ती साब जब किरात करते तो किरात की वाज़े से कैसा एक इंसा कर वास हाँ,। वह तो एक अलग करता था ऐसा लगताएं खाली भूर होज drei करहिएं हिफ्ँ करं बाद में करों गा जब पहली बार में पहला जब कुरान हिफ्स करने को गया था तो ऐसा लगता है जान पर जोल आता था क्यों मैं जा रहा हुए तो बाद में क्या हुआ ऐसा मैं एक बार में को पहला पाला हुआ इसा मतलब पीछे से स्टार्ट किया था तो ऐसा कुरान हिफ्स कर रहा था तो फ एक बाद पिछले रमजान की बात है, तो कयाम लेल की नमाज को एक बाद मुफ्ती साब ने ख़ला किये थे, तब से में को बहुत अच्छा इसा एक दील में यह हुआ था, उसके वज़े से, और एक बात ऐसी थी, पहले अबू बोलते थे न, तो ऐसा अच्छा ने लगता था कि खाली में को कुरान पढ़ने बोलते है, आईसा हो इसा, इन जब मेरे का अभी याद होना चालू हुआ है, तो मैं इतना यह नहीं करता हो, कि अच्छा लगता है, कि हाँ याद हो रहा है, फिर तुम्हारा एक बाद ऐसी भी थी, कि अभी खुद से मैं कैसा नमाज को बात अच्छा तरपा करते हैं, आईसा तो अब याईसा ना मामूल वा कि अलहम्दल्ला ताज्यूद से उटता हूं, आद आपकी अबादत कबूल फरमाए, आपको इस पर खुब आजर्फान, इसी बात है कि इनकी उमर महेज 16 साल है, लेकिन अल्ला जब कुलूब को फेर देता गीप ना दीन की तरफ तो इस तरह अल्ला काम लेता है कि इस जमाने में इस उमर में में मेरी बात कर रहाओ कि तहजुद एक महिद भी द्रीम था मेरे लिए कि कश नमास को ताजुद की साई कई साल में एक बर कभी उठा अधने और स्पेशली और रम्दान में होता था कि रम्दान में उठेने के वो भी जल्दी अभी चार थाड़े दीन बजे सहीरी को उठे दा आद में दो रहा का ताजुद पढ़ तो ताजुद की नमाद अभी अल्हम्दल्ला महीं भी पढ़ता कि बहुत बड़ी चीज़ें के दूसरे लोगों को जाना पड़ता है यहां वहां कि अधर पढ़ाने हो नमाज माशले बहुत अच्छी तर्थी इसके बारे में जितनी तारीफ के कम है अल्ला रियाकारी से इनकी हिफादत फर्माया आमीन आमीन आवे